Sharjah में मिल रही है मुफ्त पार्किंग, किसके लिए चलिए बताते हैं। नमस्कार, मैं हूं प्रिया झा और आप देख रहे हैं UAE KHABAR. खबर शुरू करने से पहले आपको जानकारी देते चले कि अब आप हमसे हमारे व्हाट्सएप पर भी जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको यूएई से जुड़ी तमाम खबरें, तमाम जानकारियां सबसे पहले मिलेंगी। आपको बता दें, इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में हमने अपना व्हाट्सएप का लिंक दे दिया है, तो आप वहां जाकर हमसे जुड़ सकते हैं। तो चलिए खबर शुरू करते हैं। Sharjah अमीरात के कुछ निवासी मुफ्त पार्किंग मेंबरशिप के लिए एलिजिबल होंगे। बता दें, Sharjah नगर पालिका द्वारा बीते गुरुवार को एक नई पहल की घोषणा की गई है, जिसमें विकलांग लोगों के लिए पार्किंग प्रक्रिया को सरल बनाया गया है और सार्वजनिक स्थलों पर अधिक समावेशी और सुलभ वातावरण को बढ़ावा दिया गया है। यह सेवा आधिकारिक अधिकारियों द्वारा जारी किए गए मेंबरशिप कार्ड रखने वाले व्यक्तियों को मुफ्त सार्वजनिक पार्किंग तक पहुंचने और इसे वर्चुअल पार्किंग सिस्टम से जोड़ने की अनुमति देती है। इस वर्चुअल लिंकिंग प्रक्रिया को लागू करके एलिजिबल व्यक्ति वाहनों की विंडशील्ड पर कार्ड लगाए बिना अपने पार्किंग लाभों तक बिना किसी परेशानी के पहुंच सकते हैं। बता दें, अथॉरिटी ने नगर पालिका कार्यालय में खुद से जाने की आवश्यकताओं को समाप्त करके इस प्रक्रिया को ग्राहकों के अनुकूल बना दिया है। साथ ही एलिजिबल व्यक्ति अब पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन कर सकते हैं। वहीं फ्री पार्किंग मेंबरशिप प्राप्त करने के लिए कुछ आवश्यक दस्तावेजों का होना अनिवार्य है, जिसमें valid Emirates ID, vehicle ownership card एवं विकलांगता कार्ड होना आवश्यक है। अब आपको बता दें कि इसके लिए आवेदन की प्रक्रिया होगी, तो इसके लिए सबसे पहले आप Sharjah नगर पालिका की वेबसाइट पर जाएं, फिर स्मार्ट और इलेक्ट्रॉनिक सेवाएं दर्ज करें। इसके बाद सार्वजनिक पार्किंग सेवाओं यानी कि पब्लिक पार्किंग सर्विस का चयन करें, फिर विकलांग पार्किंग परमिट के लिए आवेदन करें और आवश्यक दस्तावेज जमा करें। बताए गए चरणों का उपयोग करके आप फ्री पार्किंग मेंबरशिप प्राप्त कर सकते हैं। चलिए अब आपको कुछ चीज़ों के बारे में बताते हैं कि अगर वो आप पार्किंग के दौरान करते हुए पाए जाते हैं तो आप पर जुर्माना लग सकता है। जैसे इम्प्रॉपर पार्किंग करने पर आप पर 500 दिरहम का जुर्माना लग सकता है। वाहनों के पीछे पार्किंग करने पर और उनकी आवाजाही को रोकने पर आप पर 500 दिरहम का जुर्माना लग सकता है। वाहनों को सुरक्षित किए बिना पार्किंग करने पर आप पर 500 दिरहम का जुर्माना लग सकता है। फुटपाथ पर गाड़ियों की पार्किंग करने पर आप पर 400 दिरहम का जुर्माना लग सकता है। वाहन को इस तरह रोकना जिससे पैदल चलने वालों की आवाजाही में दिक्कत हो, इसको लेकर आप पर 400 दिरहम का जुर्माना लग सकता है। फायर हाइड्रेटेड के सामने पार्किंग करने पर आप पर 1000 दिरहम का जुर्माना और 6 ब्लैक पॉइंट लग सकता है। वहीं विशेष आवश्यकता वाले लोगों के लिए आवंटित स्थानों में पार्किंग अगर आप करते पकड़े जाते हैं तो आप पर 1000 दिरहम का जुर्माना लग सकता है। साथ ही आपको 6 ब्लैक पॉइंट्स मिल सकते हैं। बिना वजह सड़क के बीच में रुकने पर आप पर 1000 दिरहम का जुर्माना लग सकता है और आपको 6 ब्लैक पॉइंट्स मिल सकते हैं।
वहीं येलो बॉक्स जंक्शन पर रुकने पर आप पर 500 दिरहम का जुर्माना लग सकता है। सार्वजनिक सड़कों पर बाएं सड़क की ओर वाहन रोकने पर आप पर 1000 दिरहम का जुर्माना लग सकता है। तो ये थी तमाम खबर। बने रही ऐसी खबरों के लिए UAE KHABAR पर।